Hello students and future doctors, इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे animal kingdom चैप्टर से NEET एग्ज़ाम में पिछले सालों में कौन से क्वेश्चंस आए हैं। इस चैप्टर की पिछली वीडियो में हमने NEET 2020 से लेकर NEET 2013 तक के सारे क्वेश्चंस को एक्सप्लेनेशन के साथ कवर कर लिया था। इस वीडियो में हम NEET 2012, कहने का मतलब है NEET की जगह पहले जो AIPMT होता था, तो AIPMT 2012 से लेकर AIPMT 1988 तक के सारे क्वेश्चंस को कवर करेंगे। इस वीडियो में हम सिर्फ क्वेश्चंस और उनके आंसर्स को देखेंगे। जो क्वेश्चन आपको लग रहा है कि NCERT से बाहर है तो उसको अपने नोट्स में या अपनी NCERT पर पॉइंट बनाकर नोट डाउन कर लीजिए। चलिए हम क्वेश्चंस को देखना शुरू करते हैं। पिछली वीडियो में हमने 31 नंबर के क्वेश्चन तक कवर कर लिया था। इस वीडियो में हम बात करेंगे 32 क्वेश्चन से। तो इस क्वेश्चन में बोला गया है कि फ्रेटिमा, फ्रेटिमा बोला जाता है अर्थवर्म को, केचुआ को। तो earthworm and its close relative derive nourishment from, कि वो अपना खाना कहाँ से प्राप्त करते हैं अर्थवर्म या उसके जो क्लोज रिलेटिव हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी। अर्थवर्म वगैरह जो होते हैं वो जो मिट्टी में डिकिंग मैटर होता है वहाँ से अपना खाना प्राप्त करते हैं। और ये जो अर्थवर्म वगैरह होते हैं ये ओमनीवोरस में आते हैं, कहने का मतलब सर्वाहारी में आते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 33। इसमें बोला गया है कि जो जीनस नेम है और उसके दो करेक्टर दे रखे हैं, तो जीनस नेम इधर दे दिया, करेक्टर दो ये दे दिए, जैसे ये दे दिया और ये दे दिया। और फिर उसके बाद बोला है इसमें फाइलम नेम दे रखा है, ये रहे फाइलम नेम, ठीक है। तो ये बोल रहे हैं इनमें से कौन सा करेक्टली मैच्ड नहीं है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए, पहला वाला। इसके बाद हम बात करते हैं next question, question number 34। 34 question का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी। इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर 35। 35 क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 36, 36 का आंसर हो जाएगा डी। इसके बाद 37, 37 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी। इसके बाद 38, इस क्वेश्चन को सीबीएसई बोर्ड ने बोनस दे दिया था। इस क्वेश्चन के हर किसी बच्चे को 4 नंबर मिले थे। इस क्वेश्चन में कोई भी आंसर करेक्ट नहीं था। इस क्वेश्चन में देखिए आप बोला गया है कि इसमें इन्होंने जीनस नेम दे रखा है, ठीक है, और फाइलम नेम दे रखा है और दो करेक्टर दे रखे हैं, ठीक है। और इन्होंने ये बोला था कि इनमें से कौन सा करेक्टली मैच्ड है, ठीक है। तो अब मैं आपको बताऊं इसमें कोई भी करेक्टली मैच नहीं है, ठीक है। कैसे, अब आप देखिए ध्यान से। तो आप सबसे पहला ऑप्शन देखिए एस्केरिस, ठीक है। तो एस्केरिस इन्होंने बोला है कि एनिलिडा के अंदर आता है, जबकि ये बिल्कुल गलत बात है। एनिलिडा आता है फाइलम निमेटोडा के अंदर, ये एक राउंड वर्म होती है। तो ये वाला ऑप्शन हो गया गलत। इसके बाद अगला देखिए सेलामेंड्रा। तो सेलामेंड्रा में बोला गया है ये एम्फीबिया में आते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। फिर उन्होंने बोला है इसके कैरेक्टर में अ टिम्पेनियम रिप्रेजेंट ईयर, सेलामेंड्रा के अंदर टिम्पेनम नहीं होता है, ठीक है।
और फिर इन्होंने अगला बोला है कि फर्टिलाइजेशन इज एक्सटर्नल, लेकिन ये भी गलत बात है क्योंकि फर्टिलाइजेशन जो सेलामेंडा के अंदर होता है वो इंटरनल होता है। अगली बात बोली है इन्होंने टेरोपस के बारे में, इन्होंने बोला है कि ये मैमेलिया में आता है, ये बात बिल्कुल सही है। अब इन्होंने बोला है कि ये जो है ओविपेरस होती है, जबकि ये गलत बात है। टेरोपस क्या है, विविपेरस होती है। इसके बाद हम बात करते हैं लास्ट ऑप्शन ऑरेलिया के बारे में, तो इन्होंने बोला है कि ये सीलेंट्रेटा में आती है, ये बात बिल्कुल सही है। फिर इन्होंने बोला है कि इसका जो ऑर्गेनाइजेशन है वो ऑर्गन लेवल का है, जबकि जो सीलेंट्रेटा के मेंबर्स में या फिर जो ऑरेलिया के अंदर जो ऑर्गेनाइजेशन होता है वो टिश्यू लेवल का होता है। तो इस तरीके से आप देखिए सारे के सारे ऑप्शन गलत हैं। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, क्वेश्चन नंबर 39। तो 39 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है 40। 40 क्वेश्चन को भी सीबीएसई बोर्ड ने बोनस दिया था, इस क्वेश्चन का भी कोई भी आंसर नहीं होगा, ठीक है। कैसे वो मैं आपको बताता हूँ। क्वेश्चन में बोला गया है मेढक के बारे में, फ्रॉग के बारे में, जिसको राना टिग्रिना बोलते हैं। तो इन्होंने ये बोला है कि चार स्टेटमेंट दिए हैं और हर स्टेटमेंट को आपको ट्रू फॉल्स बताना है। तो पहला स्टेटमेंट आप देखिए, on dry land it would be die due to lack of oxygen. ये बोल रहे हैं कि अगर मेढक को बाहर आ जाता है, लैंड पर आ जाता है, तो वो मर जाता है due to lack of oxygen, ठीक है। If its mouth is forcibly kept closed for a few days, अगर उसके माउथ को एक तरीके से बंद कर लिया जाएगा तब भी वो ऑक्सीजन की कमी की वजह से एक तरीके से वो मर जाएगा, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं होता, क्योंकि आपको मालूम है राना टिग्रीना जो फ्रॉग होता है उसमें रेस्पिरेशन के लिए बहुत सारे मेथड होते हैं, जैसे कि क्यूटेनियस या जिसको हम स्किन रेस्पिरेशन बोलते हैं, बक्कोफेरेंजियल रेस्पिरेशन होता है, और फ्रॉग के अंदर जो है पल्मोनरी मतलब लंग रेस्पिरेशन होता है। तो इनका जो मोस्ट ऑफ द रेस्पिरेशन है वो मॉइस्ट स्किन की वजह से होता है। इस वजह से हम कह सकते हैं कि फर्स्ट स्टेटमेंट जो है फॉल्स है। तो अब सेकंड स्टेटमेंट में बोला गया है कि फोर चैम्बर हार्ट होता है फ्रॉग में, लेकिन ये बिल्कुल गलत बात है। फ्रॉग के अंदर थ्री चैम्बर हार्ट होता है जिसमें टू अट्रिया होते हैं और वन वेंट्रिकल होता है। फिर इसमें बोला गया है on dry land it turn uricotelic from ureotelic. तो एक बात सही यहाँ पे लिखी है कि यूरियोटेलिक होता है, ये ऑप्शन सेकंड भी गलत है ना। तो इसमें बोला गया है कि यूरियोटेलिक से ये यूरिकोटेलिक हो जाते हैं, तो ये बात बिल्कुल सही है कि ये यूरियोटेलिक एनिमल है, लेकिन इनके जो वेस्ट मटेरियल होता है उसको शरीर से एलिमिनेट करने के लिए इनके अंदर जो होता है एक्सक्रीटरी सिस्टम जो होता है वो वेल डेवलप्ड होता है। जैसा आपको मालूम होगा फ्रॉग के अंदर जो होती है किडनी, यूरेटर्स, क्लोका और यूरिनरी ब्लैडर, ये सब चीज़ें पाई जाती हैं। फ्रॉग जो होता है कभी भी किसी भी कंडीशन में ऐसा नहीं होता कि यूरियोटेलिक और अचानक से यूरिकोटेलिक हो जाए, तो ये स्टेटमेंट भी फॉल्स है। तो यहाँ पे हमें ए, बी और सी तीनों फॉल्स मिल गए। लास्ट है life history is carried out in pond water. ये बात सही लिखी हुई है क्योंकि फ्रॉग के अंदर जो फर्टिलाइजेशन होता है वो एक्सटर्नल होता है, और फर्टिलाइजेशन के बाद क्या होता है लगभग दो हफ्ते में जो होता है जायगोट या जिसको हम फर्टिलाइज्ड एग बोलते हैं वो एक तरीके से लार्वा के रूप में आपको दिखाई देगा पानी में ही, ठीक है, जिसको हम टेडपोल कहते हैं, और फिर उसमें मेटामॉर्फोसिस होती है और फिर वो बाद में टेरेस्ट्रियल फ्रॉग में या एडल्ट फ्रॉग में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो स्टेटमेंट एक तरीके से ट्रू है। तो हमें यहाँ पे एक भी ऐसा नहीं दिखा जिसमें एफ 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 टी हो। तो इस तरीके से इसमें कोई भी आंसर सही नहीं है और सीबीएसई बोर्ड ने भी इसको माना और सबके लिए इस क्वेश्चन को बोनस कर दिया। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 41। तो 41 क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 42 की। 42 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी। 43 के बारे में 43 का भी आंसर नंबर डी। 44 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है 45 और 45 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए। 46 क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा answer number A. 47 question है, 47 क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी। 47 को देखें तो 47 का आंसर हमने आपको अभी बताई दिया answer number B. Next question देखते हैं 48, तो 48 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी। 49 क्वेश्चन की बात करेंगे तो आंसर नंबर ए। इसको, इसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 50 की। 50 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए। 51 के बारे में बात करें तो आंसर नंबर बी। इसके बाद बात करते हैं 52, तो 52 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी। 53 की बात करें तो आंसर नंबर डी। 53 के बाद 54 की बात करें तो 54 का आंसर हो जाएगा answer number A, scorpion, spider, cockroach, ventral solid central nervous system. इसके बाद 55 क्वेश्चन नंबर 55 का आंसर हो जाएगा answer number A, nephridia of earthworm and Malpighian tubules of cockroach क्या है, एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स होते हैं। इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 56 की, इसका आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी। 57 के बारे में देखते हैं, 57 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए, सीडोसिलोम। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन 58, 58 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी। इसके बाद देखते हैं 59, 59 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए। 60 का आंसर है आंसर नंबर डी। 60 के बाद 61 क्वेश्चन का आंसर है answer number A. 62 question का आंसर है answer number C. 63 question को देखते हैं तो इसका आंसर है आंसर नंबर सी। 64 का आंसर है आंसर नंबर ए। 65 क्वेश्चन को देखते हैं तो 65 का आंसर है आंसर नंबर डी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 66 का भी आंसर नंबर डी। फिर 67 को देखते हैं तो 67 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी। 68 का आंसर देखते हैं, इसका भी आंसर नंबर डी। इसके बाद 69 क्वेश्चन का, 69 क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी। 69 के बाद 70 का आंसर नंबर ए। 70 के बाद 71, 71 का आंसर नंबर ए। 72 का answer number C, paramecium. 73 question को देखते हैं, इसका आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी। 73 के बाद 74 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए।
74 के बाद 75 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी, 76 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी, 77 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी। इसके बाद 78, 78 का आंसर नंबर बी, 79 का आंसर नंबर डी और 8 का आंसर नंबर सी। इसके बाद बात करते हैं 81, 81 का आंसर नंबर ए, 82 का आंसर नंबर सी, 83 का आंसर नंबर बी। इसके बाद बात करते हैं 84, 84 का आंसर नंबर डी। इसके बाद 85 आंसर नंबर ए, इसके बाद 86 आंसर नंबर बी, इसके बाद 87, 87 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी। इसके बाद 80, 88 का आंसर हो जाएगा answer number D, answer number D, 89 का आंसर नंबर डी, 89 के बाद 90 का आंसर नंबर ए, 90 के बाद 91 का आंसर नंबर ए, फिर 92, 92 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी, 92 के बाद 93 का आंसर नंबर डी, 94 का आंसर नंबर सी, इसके बाद 95 का आंसर नंबर होगा वी, इसके बाद 95 के बाद 96, 96 का हो जाएगा आंसर नंबर बी। 97 के बारे में बात करें तो आंसर नंबर ए, 97 के बाद 98 का आंसर नंबर ए, 99 क्वेश्चन का आंसर भी आंसर नंबर ए। फिर 100 की बात करेंगे answer number A, platypus is oviparous. इसके बाद बात करते हैं 101 क्वेश्चन का आंसर है आंसर नंबर बी, 101 का आंसर है आंसर नंबर बी, 102 का आंसर नंबर ए, 103 का answer number B, next question का आंसर है answer number D, next question 105 का आंसर नंबर सी। इसके बाद 106, 106 का आंसर आंसर नंबर बी, 107 का आंसर नंबर सी, फिर 108 का आंसर नंबर ए, 109 का आंसर नंबर सी, 110 का आंसर नंबर सी, फिर 111 क्वेश्चन का आंसर नंबर बी। इसके बाद बात करते हैं 112 क्वेश्चन का आंसर है आंसर नंबर बी, 113 का आंसर नंबर डी। इसके बाद 114 का आंसर नंबर सी, फिर 115 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी, फिर 116 क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी। इसके बाद 117, तो 117 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए, 118 का आंसर नंबर डी, 119 का आंसर नंबर ए, 120 का आंसर नंबर डी। इसके बाद 121 का ए, फिर 122 क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी, 123 का आंसर नंबर हो जाएगा सी, 124 का आंसर नंबर बी, 125 का आंसर नंबर डी। इसके बाद 126, 126 का आंसर नंबर डी, 127 का आंसर नंबर ए, 128 का आंसर हो जाएगा बी, 129 का हो जाएगा आंसर नंबर सी, 130 का answer number A starfish, 130 के बाद 131 का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए, 132 का आंसर नंबर डी, 133 का answer number A frog 134 का answer number C flightless birds. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है 135, 135 का आंसर नंबर डी, 136 का आंसर नंबर सी, 137 का answer number A, 138 question का answer number B, 139 question का आंसर नंबर बी। इसके बाद 140, 140 का आंसर नंबर डी, 141 का आंसर नंबर डी, 142 का आंसर नंबर बी, 143 का answer number A Rana tigrina frog. इसके बाद 144 का आंसर नंबर ए, 145 का आंसर नंबर ए, 146 का आंसर नंबर डी, 147 का answer number B sitting posture. इसके बाद 148 का आंसर नंबर सी साइरिंक्स, 149 का आंसर नंबर डी, 150 का आंसर नंबर बी। इसके बाद 151 का आंसर नंबर डी, 152 का आंसर नंबर ए, 153 का आंसर नंबर बी प्लेटिपस। इसके बाद 154 का आंसर नंबर बी मेटानेफ्रोस। इसके बाद 155 का आंसर नंबर बी, 156 क्वेश्चन का आंसर नंबर बी, 157 का आंसर नंबर सी और 158 का आंसर नंबर सी। इसके बाद 159, 159 का आंसर नंबर बी बी। इसके बाद 160 का answer number A flame cells, 161 का ए, 162 का भी ए, 163 का बी, 164 का सैंडफ्लाई सी, 165 का आंसर नंबर ए, 166 का आंसर नंबर ए, 167 का आंसर नंबर सी, 168 का आंसर नंबर बी, 169 का answer number D pectoral girdles clavicles. इसके बाद बात करते हैं 170, आंसर नंबर इसका हो जाएगा बी। फिर 171 का आंसर नंबर सी, 172 का आंसर नंबर ए, 173 का आंसर नंबर ए, 174 का आंसर नंबर बी, 175 का आंसर नंबर डी गैम्बूसिया। इसके बाद 176 का आंसर नंबर डी, 177 का आंसर नंबर बी, 178 का आंसर नंबर ए, 179 का आंसर नंबर सी, 180 का आंसर नंबर सी। 81 क्वेश्चन के बारे में 181 का आंसर नंबर सी, 182 का आंसर नंबर बी, 183 का आंसर नंबर सी, 184 का आंसर नंबर बी, 185 का आंसर नंबर ए, 86 का answer number A. Animal kingdom chapter से प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चंस खत्म होते हैं। अगर आपको इस चैप्टर की पीडीएफ, क्वेश्चन और आंसर की पीडीएफ चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। इस वीडियो लेक्चर को हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। Thanks for watching. अपना ख्याल रखिए एंड पढ़ते रहिए। Bye bye.